ROSETree दो चार और
matching मिलान करना। तो ये matching होता क्या है? आइए देखते हैं। ये एक साथ इतने सारे बच्चे इस टेबल पर बैठकर खुश क्यों हैं? क्योंकि ये आइसक्रीम की घंटी की आवाज़ को सुन रहे हैं। तो इनके पास क्या आने वाला है? ये इतनी सारी आइसक्रीम्स। अब हम देखते हैं ये बच्चे कितने हैं। ये बच्चे हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और आइसक्रीम कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यानी जितने बच्चे और उतनी ही आइसक्रीम। तो जो बच्चे इतने खुश हैं आइसक्रीम को देख के, चलिए इनको एक एक करके आइसक्रीम देते हैं। तो ये पहली आइसक्रीम हमने दी इन छुटकों को, दूसरी आइसक्रीम हमने इनको दी, तीसरी आइसक्रीम हमने जो बहुत सोच रहे हैं इनको दी, चौथी आइसक्रीम जिनकी ये बड़ी सी स्माइल है उनको दी, पांचवी आइसक्रीम हमने इनको दी और ये आखिरी आइसक्रीम हमने इनके लिए रखी। तो हमने क्या देखा कि जितने हमारे पास बच्चे थे उतनी ही हमारे पास आइसक्रीम थी। तो ना तो आइसक्रीम हमारे पास बची और ना ही कोई बच्चा बचा जिसको आइसक्रीम नहीं मिली। जितनी आइसक्रीम उतने बच्चे। अब हमारे पास हैं ये अलग-अलग जानवर। तो कौन-कौन है यहाँ पर? यहाँ पर बड़ा सा हाथी है, भालू भी है और ये कौवा भी है। उसके अलावा हमारे पास यहाँ पर है ये बंदर जो केला खा रहा है, ये शेर और ये बाघ। तो ये किस लिए खुश हैं? ये खुश हैं इन सारी गेंद को देखकर और ये चाहते हैं कि ये सब गेंद आज इनको मिल जाएं। तो जितनी गेंद है क्या हमारे पास उतने ही जानवर हैं? तो एक बार गिन लें इनको। तो गेंद को गिने तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः गेंद है हमारे पास। और जानवर कितने हैं? एक हाथी, दूसरा बंदर, तीसरा शेर, चौथा बाघ, पांचवा भालू और छठा ये पक्षी। यानी छह जानवर और छह गेंद। तो चलिए एक एक करके इनको देते हैं। तो ये पहली गेंद हाथी को दी, दूसरी दी हमने इस पक्षी को, तीसरी हमने भालू जी को दे दी, चौथी गेंद बंदर को दे देते हैं, पांचवी गेंद शेर को दी और ये आखिरी बची हुई गेंद हमने दी बाघ को। तो जिस तरह से हमने पिछली बार आइसक्रीम को बच्चों में बांटा था, उसी तरह से हमने गेंद को इन सभी में बांट दिया। अब हमारे पास कोई गेंद भी नहीं बची और सबको गेंद मिल भी गई। यानी कि हमने क्या किया, हमने जितनी हमारे पास सामान थे उतने हमने सभी में बांट दिए। तो इससे क्या हुआ, हमने क्या किया, हमने की मैचिंग।